हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं रूट मोबाइल इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स और रिजल्ट्स में करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें, revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर में one thousand twenty three point twenty six crore rupees का कंपनी का टोटल इनकम है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो purchase of messaging services, employee की कॉस्ट एंड अलग अलग कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर के अंदर 902.9 करोड़ रुपीस का कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिल जाता है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी यार इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशन आइटम काटने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट 104.05 करोड़ रुपीस का देखने को मिल जाता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के प्रॉफिट्स दुगने होते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी के ईपीएस अर्निंग पर शेयर की बात करें तो वो यहाँ पर से 16.29 रुपीज़ के ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर बढ़ा है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले भी कंपनी की ईपीएस में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। ओवरऑल इस कंपनी का जो रिजल्ट है वो मेरे हिसाब से तो भाई एक अच्छा रिजल्ट प्रेजेंट किया है कंपनी ने, और इसी के साथ साथ कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट किया है। कंपनी यहाँ पर से दो रुपये पर शेयर का फाइनल डिविडेंड देती हुई नजर आ जाएगी, जिसकी record date and ex date company आने वाले एनुअल जनरल मीटिंग के अंदर बताने वाली है। ठीक है, तो जो आप लोग यहाँ पर रूट मोबाइल के शेयर में इन्वेस्टेड हो होल्ड रख सकते हो। न्यू इन्वेस्टमेंट अभी के लिए मत करना, कंपनी के शेयर में गिरावट आती है तो लोअर लेवल्स के ऊपर कंपनी के शेयर को लॉन्ग टर्म के लिए खरीदना है तो यार लॉन्ग टर्म के लिए नहीं, पर मेरी सलाह यह है कि यार short term and medium term के लिए इस कंपनी के शेयर को ज़रूर से खरीद सकते हो। ठीक है, तो ये था हमारा ओपिनियन इस कंपनी को लेकर। तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय, लव, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.